पूने से दो घंडे की दूरी परिस्तित है सिंगड किला जिससे पहले कुंधाना के नाम से भी जाना जाता था जो ताना जी मलू सरे की शौर गाथा की याद दिलाता है जिसे एक्स्प्लोर करने हम निकल पड़ें 1670 में सिंगड की लडाई में ताना जी ने मुख भुमे का निभाई थी इस युद्ध में किले को जीतने के साथ साथ ताना जी वीरगती को प्राप्ट हुए उसके बाद छतरपती शिवाजी महराज ने इस किले का नाम कौनधाना से बदल कर सिंगड कर दिया था क्योंकि शिवाजी महराज ना जी को सिंग कह कर पुकारा करते थे यहाँ पर आपको खाने पीने की कई सारे हट मिल जाएंगे जहाँ पर आप चटाई पर बैठ कर अपनी पूरी फेमिली के साथ पिकनिक का आनन दे सकते हैं यहाँ के मंदिर और गुफाओं की दिवारों की नकासी से पता चलता है यह किला संभवता लगभग 2000 साल पहले बनाए गया था किले में प्रवेश करने के लिए कल्यान दर्वाजा और पुणे दर्वाजा नामक दो दर्वाजे हैं कल्यार दर्वाजा दच्छल पूर्व की और जबकी पुने दर्वाजा उत्तरपूर की और इस्थित है किला जीतने की बात जब शिवाजी महराज को पता चली तो शिवाजी महराज बेहग खुश थे पर जब उने ये पता चला कि ताना जी मलुसरे वीरगती प्राप्थ हुए हैं तो शिवा जी महराज को बहुत दुख़ा है गड़ आला पंद सिंगेला किला हसिल हुआ पर शिर जैसा सैनिक नहीं रहा ताना जी शिवा जी महराज के बहुत करीबी मित्र और सेनापती दोनों थे उनकी याद में उन्होंने उनकी समाधी भी बनवाई जो बहुत ही वीरता पूर्ण और प्रेना दाई है यह किला काफी बड़ा और पहाडी रास्तों से भरा हुआ है जहां ट्रैक करते हुए आप दिन भर घूम सकते हैं और शाम को काफी खूपसूरत संसेट का आनन्द भी ले सकते हैं यहां पर एंट्री बिल्कुल फ्री है यहां फोर विलर पारकिंग के सो रुपए और टू विलर पारकिंग के पचास रुपए आपको देने होंगे